PAN Card आखिर क्यों है ज़रूरी, क्या है इसके फ़ायदे, क्यों है ये महत्वपूर्ण और क्या है इसके लाभ। चलिए आज के इस वीडियो में आपको इन्हीं सवालों के देते हैं हम जवाब। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel education and Sarkari Documents पर। इस चैनल पर हम आप लोग के लिए लेकर आते हैं एजुकेशन और Sarkari Documents से जुड़ी हुई हर जानकारी, चाहे एडमिशन से लेकर आपकी जॉब तक हो या फिर किसी भी डॉक्यूमेंट, बिजनेस आइडिया, लोन या किसी भी स्कीम के बारे में। आज के इस वीडियो में हम बात करते हैं आखिर PAN Card हमारे लिए क्यों इतना ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स है, इसकी ज़रूरत कहाँ-कहाँ पर पड़ती है। Aadhaar card, voter ID, driving licence, passport, बिजली कनेक्शन या अन्य किसी सरकारी योजनाओं के लिए आवेदन करने में, ट्रेन या हवाई जहाज में सफर करने से पहले आपको एक वैलिड आईडी प्रूफ देने की आवश्यकता पड़ती है। इसके लिए PAN Card एक वैलिड आईडी प्रूफ के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। इसके लिए और भी काफ़ी सारे काम हैं जो जिसके लिए हमें PAN Card की ज़रूरत पड़ती है। दोस्तों, अगर आप 18 साल के होने वाले हैं या हो गए हैं तो कौन-कौन से ऐसे डॉक्यूमेंट्स हैं जिसकी आपको ज़रूरत पड़ती है, इसकी भी एक वीडियो हमारे चैनल पर अपलोड है, उस वीडियो को ज़रूर देखें। सबसे पहला उपयोग है आईटीआर फाइल करने के लिए, यानी कि इनकम टैक्स रिटर्न दाखिल करने के लिए। इनकम टैक्स रिटर्न दाखिल करने के लिए पैन नंबर का होना बहुत जरूरी है। इनकम रिटर्न फॉर्म में आपको अपनी साल भर की आमदनी और टैक्स भुगतानों का विवरण देना पड़ता है। यह सारे विवरण आपके इनकम टैक्स अकाउंट नंबर में दर्ज होते हैं, जो कि पैन नंबर ही होता है। जो लोग टैक्स चुकाते हैं या जिनका टीडीएस कटता है, उन्हें इनकम टैक्स रिटर्न दाखिल करना अनिवार्य है। लेकिन जिसका टैक्स नहीं भी कटता है वह भी अपनी इच्छा से इनकम टैक्स रिटर्न दाखिल कर सकता है। हालाँकि PAN Card डिटेल्स सबको देने होते हैं। बैंक अकाउंट खुलवाने के लिए या पचास हजार से ज्यादा पैसा जमा करने के लिए बेसिक टाइप के जीरो बैलेंस वाले बैंक अकाउंट को छोड़कर किसी भी तरीके के बैंक अकाउंट या जमा खाता खुलवाने के लिए PAN Card जरूरी है। सेविंग खाता या फिर चालू खाता यानी कि करंट अकाउंट, दोनों तरीके के बैंक अकाउंट को खुलवाने के लिए PAN Card जरूरी होता है और पचास हजार से ज्यादा रुपए जमा करने के लिए आपको PAN Card की जरूरत होती है। सेविंग अकाउंट में आप अपनी आगे की जरूरतों के लिए पैसा जमा करके रखते हैं। इसके जमा पर बैंक आपको ब्याज भी देता है, लेकिन हर महीने अधिकतम लेन देन की संख्या सीमित होती है। करंट अकाउंट बिजनेस संबंधी लेन देनों की जरूरतों के हिसाब से होता है। इसमें रोज कितने भी लेन देन किए जा सकते हैं, लेकिन इसमें जमा पैसों पर बैंक ब्याज नहीं देता। पचास हजार रुपये से ज्यादा अगर आपको पैसे अपने अकाउंट में जमा करने हैं तो भी आपको PAN Card की डिटेल्स की जरूरत होती है।
फिक्स डिपॉजिट या अन्य किसी जमा खाते के लिए अगर आप पचास हजार रुपये से ज़्यादा का FD अकाउंट खुलवाना चाहते हैं तो भी आपको अकाउंट खुलवाते समय पैन कार्ड के डिटेल्स देने पड़ते हैं। बैंक में जमा पैसों पर चालीस हजार रुपये से ज़्यादा ब्याज मिलने पर दस प्रतिशत टी डी एस काटने का भी नियम है। अगर उस ब्याज को मिलाकर भी अगर आपकी सालाना आमदनी इतनी ज़्यादा नहीं है कि उस पर टैक्स देनदारी बने तो फिर आप अपनी ब्याज पर टीडीएस कटौती रुकवा भी सकते हैं। इसके लिए आपको फॉर्म वित्त वर्ष की शुरुआत में फॉर्म 15 जी या 60 वर्ष से अधिक उम्र के लोगों के लिए फॉर्म 15 एच जमा करना होता है। क्रेडिट कार्ड या बैंक लोन लेने के लिए अगर आप किसी बैंक या वित्तीय संस्थान के पास लोन के लिए आवेदन करते हैं तो आपको लोन एप्लीकेशन में अपना पैन नंबर भी दर्ज करना पड़ता है। Home loan, business loan, education loan या पर्सनल लोन संबंधी मामलों में सब में आपको पैन कार्ड के डिटेल की आवश्यकता पड़ती है। दरअसल आरबीआई में आरबीआई ने मनी लॉन्ड्रिंग रोकने के लिए सभी बैंकों को अपने यहाँ होने वाले बड़े लेन देनों की सूचना उनके पैन नंबर सहित रिपोर्ट करना अनिवार्य कर रखा है। शेयर बाजार में निवेश करने के लिए for investing in share market, अगर आप पचास हजार रुपये से ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करते हैं तो वहां पर भी आपको पैन कार्ड की डिटेल अनिवार्य है। म्यूचुअल फंड, बॉन्ड्स, डिबेंचर में निवेश भी यह प्रतिबंध लागू होता है। दरअसल शेयर बाजार में निवेश की प्रक्रिया डीमैट के माध्यम से होती है और शेयर बाजार में कारोबार के लिए नियम बनाने वाली संस्था एसबीआई से भी भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड ने डीमैट अकाउंट खुलवाने के लिए ओरिजिनल पैन कार्ड प्रस्तुत करना अनिवार्य कर रखा है। अगर एक से अधिक लोग मिलकर संयुक्त रूप से डीमैट अकाउंट खुलवाना चाहते हैं तो भी साझा खातेदारों को अपने अपने पैन कार्ड की डिटेल देनी होती है। बड़ी कीमत का बीमा करवाने के लिए अगर आप ऐसी बीमा पॉलिसी खरीदते हैं जिसके लिए आपको हर साल पचास सौ रुपये से अधिक प्रीमियम चुकाना पड़े तो भी आपको पैन कार्ड डिटेल्स देनी आवश्यक है। ऐसा बीमा खरीदते समय आपको अपने पैन कार्ड की कॉपी भी जमा करनी पड़ती है। सभी तरीके की जीवन बीमा पॉलिसियों जैसे कि term insurance plan, unit linked insurance plan, ULIP, retirement and pension plan, unit linked child plan and health plan, advancement plan, money bank plan, whole life plan वगैरह सभी मामलों में यह शर्त लागू होती है। कार या बड़ी गाड़ी खरीदने या बेचने के लिए अगर आप पाँच लाख रुपए से अधिक कीमत की कार या मोटर वाहन खरीदते हैं तो भी आपको अपने ID proof, address proof, income proof के अलावा अपने पैन कार्ड के डिटेल्स देने पड़ते हैं। इसी तरह बड़ी कीमत के वाहन बेचने के लिए भी आपको गाड़ी के कागजात और केवाईसी डॉक्यूमेंट के साथ साथ अपने पैन कार्ड के डिटेल्स देने की जरूरत पड़ती है। महंगी ज्वैलरी खरीदने के लिए अगर आप दो लाख रुपए से अधिक कीमत के गहने खरीदते हैं तो भी आपको पैन कार्ड डिटेल देने की जरूरत पड़ती है। कैश या कार्ड किसी भी माध्यम से खरीद करने पर यह प्रतिबंध लागू होता है। सोना, चांदी या कीमती जेम्स स्टोन से बने गहनों के मामले में।
2016 के पहले पाँच लाख रुपए से अधिक कीमत के गहनों की खरीद पर पैन कार्ड अनिवार्य था, जिसे 1 जनवरी 2016 से 2 लाख रुपए कर दिया गया। विदेशी मुद्रा खरीदने के लिए अगर आप किसी दूसरे देश की यात्रा पर जाते हैं तो आपको वहाँ पर खर्च करने के लिए उस देश की मुद्रा की जरूरत पड़ती है। भारतीय रुपयों को दूसरे देश की मुद्रा में बदलने के लिए भी आपको अपने पैन कार्ड संबंधित डिटेल्स भी देने पड़ते हैं। इस काम के लिए अधिकृत मनी एक्सचेंज ब्यूरो या बैंक आपको यह सुविधा देने के लिए आपका पैन नंबर भी मांगेगा। इसी तरह अगर आपको कहीं से विदेशी मुद्रा से आमदनी हो रही है तो पैसे मंगाने हो तो भी पैन कार्ड आपको देना होता है। प्रॉपर्टी खरीदने या बेचने के लिए भारत में पाँच लाख रुपए से अधिक कीमत की प्रॉपर्टी, प्लॉट, फ्लैट, मकान, दुकान, बिल्डिंग इत्यादि खरीदने, बेचने या किराए पर देने के लिए अब पैन कार्ड नंबर देना जरूरी है। प्रॉपर्टी संबंधी सौदों में जो सेल्स डीड तैयार की जाती है उसमें प्रॉपर्टी खरीदने वाले यानी कि बायर और बेचने वाले यानी कि सेलर दोनों के पैन कार्ड संबंधी डिटेल्स दर्ज किए जाते हैं। बड़ी पुरस्कार राशि प्राप्त करने के लिए अगर आप खेल क्षेत्र से संबंधित हैं या किसी राष्ट्रीय या अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिता में आप एक लाख रुपए या इससे बड़ी पुरस्कार राशि प्राप्त करते हैं तो उसे पाने के लिए भी आपको अपना पैन कार्ड डिटेल देना अनिवार्य होता है। इसी तरह सभी टीवी चैनलों द्वारा होने वाले रियलिटी शो, क्विज कार्यक्रम वगैरह के विजेताओं को मिलने वाली पुरस्कार राशि से भी टीडीएस काटा जाता है, जिसका विवरण आपको टैक्स अकाउंट में दर्ज करवाना होता है, यानी कि वहां भी आपको पैन नंबर डिटेल देने की आवश्यकता पड़ती है। ये थी दोस्तों आप लोगों के लिए कुछ जानकारियां। इसी तरीके की और जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें।